दोस्तों नमस्कार Hindikunj डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं निबंध लेखन के बारे में। निबंध लेखन के अंतर्गत आज हम लोग बात करेंगे mazhab nahi sikhata aapas mein bair rakhna। तो उर्दू के प्रसिद्ध शायर मोहम्मद इकबाल के गीत की यह पंक्तियाँ अनेक बार दोहराई जाती हैं। मजहब संप्रदाय, जिसे कभी-कभी धर्म भी कह दिया जाता है, हमें परस्पर शत्रुता करना नहीं सिखाता। इकबाल की इन पंक्तियों में एक ऐसी सच्चाई है जिसे कट्टरपंथी देखकर भी नहीं देखते। धर्म के नाम पर लोगों को उत्तेजित किया जाता है, धर्म के नाम पर हत्याएँ की जाती हैं, पड़ोसियों के घरों में आग लगाई जाती हैं, मजहब की रक्षा या सेवा के नाम पर दंगा कराए जाते हैं, माँ बहनों की, की इज्जत नीलाम की जाती है, निरीह बच्चों की हत्या की जाती है। धर्म संकट में है कि घंटी बजा बजा कर मुल्ले, मौलवी, पंडित, पादरी धर्मांधता को बढ़ावा देते हैं। धर्म के नाम पर मनुष्य को दूसरे मनुष्य से अलग किया जाता है। सांप्रदायिक अत्याचार, भेदभाव तथा शोषण का साधन बन जाता है। सांप्रदायिकता की आग में मनुष्यता जल जाती है। संदेह होने लगता है कि कभी इकबाल की यह पंक्तियाँ कोरी कल्पना तो नहीं है। मजहब या संप्रदाय का संबंध पूजा पद्धति एवं कर्मकांडों से है। आत्मा की शुद्धि के लिए और मुक्ति पाने के लिए हर व्यक्ति कोई न कोई उपासना पद्धति जो कि व्यक्ति धार्मिक होता है चुन लेता है। उपासना या पूजा एक नितांत वैयक्तिक कृत्य है। सभ्य समाज में उपासना की स्वतंत्रता प्रदान की जाती है। भारतीय संविधान में भी भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र घोषित किया गया है, परंतु प्रत्येक नागरिक को उपासना पद्धति अपनाने की आजादी दी गई है। धर्म संप्रदाय के आधार पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा और यह बात जगह-जगह दोहराई भी गई है। धर्म की आवश्यकता आखिरकार मनुष्य को क्यों पड़ी? क्या धार्मिक विश्वास मनुष्य जीवन को सुखमय बनाते हैं? इन प्रश्नों का उत्तर खोजते हुए हम उस आदिम युग में पहुँच जाते हैं कि जब जंगली मानव प्रकृति की शक्तियों को भय और आश्चर्य की दृष्टि से देखा करता था। मनुष्य ने प्राकृतिक शक्तियों को अपने अनुकूल बनाने के लिए उसकी पूजा प्रारंभ कर दी। धीरे-धीरे अन्य विधि विधान भी विकसित हो गए। सारी प्राकृतिक शक्तियों में नियंता के रूप में एक ईश्वर की कल्पना भी कर ली गई। वास्तव में धर्म का आविष्कार मानव को सुरक्षा प्रदान करने के लिए हुआ। ईश्वरीय विश्वास भी मनुष्य को शक्ति प्रदान करता है।
कोई भी धर्म द्वेष अथवा हिंसा को उचित नहीं मानता। प्रेम को सभी धर्मों संप्रदायों का मूल स्वीकार किया गया है। धर्म तो मात्र जीव मात्र में परमात्मा के दर्शन करवाता है। धार्मिक व्यक्ति सभी प्राणियों में उसी ईश्वर का निवास देखता है, इसके लिए तो बस प्यार करता है। महात्मा तुलसीदास जी ने कहा है कि सिया राम मैं सब जग जानी, करहूं प्रणाम जोर जुग पानी। अर्थात मैं सारे संसार में उसी ब्रह्म सीताराम का निवास मानता हूँ, इसीलिए मैं सारी सृष्टि को हाथ जोड़कर नमस्कार करता हूँ। महात्मा कबीर ने भी ईश्वरी भक्ति को प्रेम का मार्ग माना है। जो प्रेम नहीं कर सकता वह सच्चा भक्त नहीं हो सकता, वह धार्मिक नहीं हो सकता। कबीरदास जी ने कहा है, यह तो घर है प्रेम का, खाला का घर नाए, शीश उतारे भुई धरे, तब बैठे घर माए। सचमुच धर्म का आधार प्रेम है। सूफी संतों ने तो सांसारिक प्रेम और ईश्वरीय प्रेम में कोई अंतर नहीं माना है। भक्त कवियों ने प्रेम को ही भक्ति कहा है। संसार का ऐसा कोई भी धर्म नहीं है जो दुश्मनी को महत्व देता है। सभी धर्मों में ईश्वर दयालु, कृपालु, रक्षक एवं दीन बंधु कहा गया है। सभी धर्मों में दीन दुखियों की सहायता का विधान है। सभी धर्म या संप्रदाय जीव मात्र की रक्षा पर बल देते हैं। सभी धर्मों के पीर, पैगंबर, अवतार, महात्मा दया और करुणा को ही महत्व देते हुए आए हैं। तो मजहब बैर का फैलाता है। इस विषय पर विचार करना नितांत आवश्यक है। जिस समय मजहब स्वार्थी लोगों के हाथों की कठपुतली बन जाता है, उस समय वह शत्रुता फैलाने का साधन बन जाता है। स्वार्थी नेता धर्म के नाम पर भोली भाली जनता को लड़वाता है और अपना वोट बैंक पक्का करता है। सत्ता की दौड़ में अंधा हुआ राजनेता धर्म या संप्रदाय के नाम पर जनता में फूट डालकर अपनी कुर्सी पक्की करता है। स्वार्थ में अंधे होकर धर्म का ठेकेदार विभिन्न संप्रदायों के अनुयायियों को लड़ाकर अपना नेतृत्व पक्का कर लेता है। शिष्यों की भीड़ उसके हलवे मोड़वे का प्रबंध करती, जिसके लिए वह आवश्यक है कि विभिन्न संप्रदायों में तनाव बना रहे। सांप्रदायिक तनाव का कारण अनेक बार आर्थिक हित भी हुआ करते हैं। यदि व्यापार पर किसी एक जाति का आधिपत्य है तो दूसरी जाति या धर्म के लोग धर्म के नाम पर दंगे करके व्यापारियों को शहर छोड़ने के लिए विवश कर देते हैं। इस प्रकार धर्म के नाम पर रक्तपात होता है। कश्मीर और पंजाब के उग्रवादी आज भी अपनी राजनीतिक लड़ाई धर्म की आड़ में लड़ रहे हैं। झगड़ा वास्तव में हिंदू, सिख या मुसलमान के बीच नहीं है, झगड़ा निहित स्वार्थों के बीच में है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि धर्म किसी भी किसी को भी बैर भाव नहीं सिखाता है। जो लोग धार्मिक भावनाओं का दुरुपयोग करते हैं वे ही धर्मों को मनुष्यों में फूट डालने के लिए हथियार की तरह प्रयोग करते हैं।
तो आशा करता हूँ कि mazhab nahi sikhata aapas mein bair rakhna निबंध आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपको इसी तरह के और भी निबंध चाहिए जो कि आपके अध्ययन के लिए आवश्यक है तो आप Hindikunj डॉट कॉम को विजिट करें। वहाँ पर ढेरों निबंध आप लोगों के लिए और भी अन्य पत्र लेखन या आपके अध्ययन से जुड़े हुए अध्ययन सामग्री वहाँ पर दी गई है जो कि आपके लिए आवश्यक सिद्ध होगी। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगा। धन्यवाद।
दोस्तों, Hindikunj चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।